नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों मेरा नाम है vijay kumar और आप देख रहे हैं comics Pitara चैनल को। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर हमें सपोर्ट करें ताकि हम आपके लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियो बनाते रहें। तो चलिए Parmanu की इस शानदार कॉमिक्स को शुरू करते हैं जिसका नाम है आखिरी उड़ान। देख सकते हैं इसका कवर पृष्ठ कुछ इस तरह का है। दिल्ली अति व्यस्त महानगर जिसके सड़कों पर दौड़ते हैं लगभग 28 लाख छोटे बड़े वाहन और ये संख्या दिन दूनी रात चौगुनी बढ़ती ही जा रही है। अगर जल्दी वाहनों की इस अंधाधुंध बढ़ती जनसंख्या को नहीं रोका गया तो वो दिन ज़्यादा दूर नहीं जब सड़कों की तरह उस आसमान पर भी जाम लगा नजर आएगा, जहां या तो कोई इक्का दुक्का विमान उड़ता नजर आता है या फिर नजर आता है Parmanu. दिल्ली की आंख के नाम से प्रसिद्ध Parmanu शहर में घटने वाली छोटी बड़ी घटनाओं को तलाशती जिसकी निगाहें उस जाने पहचाने चेहरे पर जा टिकी। ये तो ममता है, लेकिन उसके साथ बैठा वो नौजवान कौन है जो कार को जेट की तरह ड्राइव कर रहा है? वो जरूर किसी से करेगा कोई एक्सीडेंट। ठक! ओह! Parmanu का डर अगले ही पल सच हो गया। कार को तेजी से ट्रक के साइड से निकालने के चक्कर में वो नौजवान मोपेड पर सवार एक वृद्ध को साइड मार चुका था। अजीत भैया रुको, हमारी कार से साइड लगने से एक आदमी गिर गया है। तो क्या हुआ बेबी, आज उसकी किस्मत में गिरना लिखा होगा। अपने शिकार की तरफ देखना भी गंवारा नहीं समझता था वो, नहीं समझा था उसने। और वैसे भी मैं एक सिविलियन के लिए रुककर अपना टाइम खराब नहीं करूंगा। एक्सीलेटर पर जमा अजीत का पैर अचानक ब्रेक को दबाता चला गया। तेज चिंगाड़ के साथ ही सड़क पर अपने निशान छोड़ते चले गए कार के टायर। क्रिंच! और सामने खड़े Parmanu से कुछ फुट पहले ही रुक गए। अंधा-, अंधाधुंध ड्राइविंग करके सड़क पर चलने वाले अन्य वाहन चालकों को कीड़े मकोड़े समझना और अपना शिकार बनाकर उन्हें उनके हाल पर छोड़ जाने का काम कम से कम एक समझदार इंसान का तो हो ही नहीं सकता। You bloody civilian, wing commander Ajit Pathak की कार के सामने आने और उसे अपना भाषण सुनाने की तेरी हिम्मत कैसे हुई? मैं तेरे दांत तोड़ दूंगा। तुम ऐसा कैसे कर पाते ये तो पता नहीं, लेकिन अगर तुम ममता के भाई ना होते तो अंधाधुंध ड्राइविंग करने का अच्छा सबक सिखाने के लिए मैं तुम्हारा ये हाथ जरूर तोड़ डालता। ओफ Parmanu रुको, अजीत भैया से जो हुआ मैं उसकी माफ़ी मांगती हूँ और हमारी कार से गिरे अंकल को उठाकर अस्पताल ले जाती हूँ। लेकिन प्लीज़ अजीत भैया आप चुप रहो और मेरे साथ चलकर घायल अंकल को कार में सवार कराने में मेरी मदद करो। इंसान वही है अजीत भैया जो इंसान के काम आए। दूसरे ही क्षण ममता को इसका पता चल गया। बड़ा ओह, एक पक्षी के टकराने से आकाश में एक मिग विमान ध्वस्त हो चुका था। क्यों परमाणु, मैंने सही कहा ना? अरे परमाणु, एकाएक कहाँ चले तुम? और उसके सवारों के सिरों पर मंडराने लगी थी मौत। लेकिन जिस तक परमाणु पहुंच पाए, जिस तक परमाणु पहुंच जाए उस तक भला अकस्मात भला आकस्मिक मौत कहाँ पहुंच पाती है। आकाश में होने वाली ये दुर्घटना सही समय पर मेरी नज़र में आ गई, वरना ये जिंदगियां भी खत्म हो जाती उस विमान की तरह। मौत का निवाला बनने बनने से बच बचे वायु सैनिक कृतज्ञ खड़े निहार रहे थे उस मसीहा को। धन्यवाद परमाणु, मौत के ठीक जबड़ों से खींच लाए हो तुम हमें। भगवान ने तुम्हें फरिश्ता बनाकर हमें बचाने भेजा था। बहुत खुश बहुत खुश बहुत खुशकिस्मत है हम सब, वरना इस एरिए में पिछली इस एरिए में हुई पिछली किसी दुर्घटना में कोई भी जिंदा नहीं बचा। पहले भी दुर्घटना हो चुकी है? हाँ, इससे पहले भी हमारी वायुसेना के पांच विमान ऐसी दुर्घटना के शिकार हो चुके हैं और पिछली सभी दुर्घटनाएं भी पक्षियों के टकराने से हुई है। इस एरिया में ये पक्षी ना जाने कहाँ से एकाएक विमान के सामने आ जाते हैं और लगभग पचास करोड़ रुपए के विमान को खत्म करने का कारण बनते हैं। इन दुर्घटनाओं में विमानों के साथ साथ हमारी सेना को कई काबिलों कई काबिल पायलटों से भी हाथ धोना पड़ता है। तभी सारा वातावरण फायर ब्रिगेड के सायरनों से गूंज उठा। वायुसेना के उच्च अधिकारी व फायर ब्रिगेड यहाँ पहुंचने वाले हैं, मुझे यहाँ से चलना चाहिए। दुर्घटनाग्रस्तों को नीचे छोड़कर ऊपर उठ लहरा उठा परमाणु। अपने दिमाग से दुर्घटना की बात ना निकाल सका। यह एरिया फ्लाइंग एरिया के नाम फ्लाइंग एरिया फ्लाइंग एरिया के नाम से जाना जाता है। इस क्षेत्र की दूर दूर की जगह को एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने अधिग्रहण कर रखा है। प्रशासन इस बात का पूरा ख्याल रखता है कि इस एरिया में कहीं कहीं कोई खाने पीने के वस्तु या गंदगी का ऐसा ढेर ना हो जिससे आकाश में उड़ने वाले पक्षी आकर्षित होकर इधर आएं। इस एरिया की साफ सफाई इस बात की गवाह भी है कि प्रशासन अपने काम को बखूबी अंदाज अंजाम दे रहा है, कहीं कोई गंदगी नहीं। लेकिन फिर भी इस एरिया में ना सिर्फ पक्षी मंडराते नजर आए बल्कि वायुसेना के पांच विमानों की दुर्घटना के कारण भी बने। कहीं कोई चक्कर है, लेकिन क्या? परमाणु ने बहुत सोचा लेकिन उसके समझ में कुछ ना आया। लेकिन उससे पहले परमाणु के दिलो दिमाग में फंसा संदेह का कांटा नहीं निकला था और इसका सबूत ये था कि अगले दिन भी परमाणु फ्लाइंग एरिया में उड़ता नजर आ रहा था। अपनी पूरी संतुष्टि के बाद ही मैं यहाँ से हटूंगा। जूम।
वह मिनी वो मिनी अपनी टेस्ट वो मिनी अपनी टेस्ट फ्लाइंग करता हुआ इधर ही बढ़ रहा है। अरे! अचानक बुरी तरह चौंका था परमाणु। आश्चर्य से फटी पड़ने को उतारू हो गई थी उसकी आंखें, क्योंकि उन्हें नजर आ रहा था वो प्रलय दूत। वो गीत एकाएक कहाँ से आ गया और वो सीधा विमान की तरफ ही उड़ रहा है। परमाणु के साथ साथ विमान के पायलटों की नजर भी उस तबाही के परकाले पर पड़ गई थी। सामने गिद्ध है, प्लेन को मूव करो, क्विक। ओके। मुख्य पायलट ने गजब की तेजी दिखाई। विमान ने तेजी से गोता लगाया, लेकिन आश्चर्य, विमान के साथ ही वो प्रलय दूत भी गोता लगा चुका था। अमेजिंग सर, वो गीत गोता लगाकर फिर हमारे फिर हमारे सामने है। ओफ, अब कुछ नहीं हो सकता। अब प्लेन को उस गिद्ध से टकराने से कोई नहीं रोक सकता। विमान में बैठे पायलटों को साक्षात मौत नजर आ रही थी, लेकिन बाहर मौजूद वो वंडरमैन नजर नहीं आ रहा था, जो हर हाल में वंडरमैन नजर नहीं आ रहा था, जो हर हाल में उनकी मौत को टालने की ठान चुका था। मुझे इस गीत को विमान से टकराने से हर हाल में रोकना होगा। एक बहुत बड़ी दुर्घटना को रोकने के लिए अपने जीवन की सबसे तेज गति से उड़ रहा था परमाणु, लेकिन उसकी वो गति फिर भी कम थी। लेकिन तभी मानो चमत्कार हो गया। विमान की तरह झपटते गिद्ध ने अप्रत्याशित ढंग से अपना निशाना बदल दिया था। अब वो अब उसका नया निशाना था परमाणु। विमान गिद्ध से टकराने से एक इंच के सौवें हिस्से से बचा था, लेकिन परमाणु नहीं बच पाया। ओह! तेजी से उड़ते परमाणु और गिद्ध के टकराव ने कुछ ही क्षणों के लिए परमाणु को चकरा दिया। परमाणु ने तुरंत ही खुद को संभाल लिया। ओफ, उस गिद्ध ने मुझे मार ही डाला था मुझे, लेकिन वो मुझे मुझे इस बात की खुशी है कि वो गिद्ध विमान से टकराने से बच गया। अरे वो गिद्ध कहाँ गया? अभी तो यही था। गिद्ध के एकाएक गायब होने ने परमाणु के मस्तिष्क में सवालों के तूफान उठा दिए। वो गिद्ध तेजी से विमान की तरफ बढ़ रहा था। अचानक उसकी नजर मुझ पर पड़ी और वह मुझ पर झपट पड़ा। ऐसा कैसे हुआ? ये सब बातें मेरे कल के शक को और पुख्ता कर रही है, इसलिए आज मुझे अपनी खोज बेहद बारीकी से करनी होगी। उस एरिया को उस एरिया को खुद खुर्दबीन उस एरिया को खुर्दबीन बनकर छानती परमाणु की आंखों को जल्दी नजर आया वो संदिग्ध स्थान। झाड़ियों से भरे इस स्थान पर वो साफ जगह जरूर झाड़ियों को उखाड़कर ही बनाई गई है। इस जगह पर मुझे कुछ दिखाई दे रहा है और वो है बहुत से पक्षियों के पंख, निसंदेह वे पक्षी गिद्ध होंगे, लेकिन यहाँ तो एक भी गिद्ध नहीं दिख रहा है। मेरे ख्याल से इसका मतलब एक ही हो सकता है, और ये कि इस जगह पर है कोई गुप्त तहखाना। ओह, मेरा शक सही निकला। जमीन को खोदकर बनाए गए इस तहखाने में ही गिद्ध को रखा जा सकता है, और ऐसा करने वाला कोई अपराधी ही होगा। अचानक उस आहट पर चौकन्ना हो गया था परमाणु। ये जरूर अपराधियों की आने की आहट है। नहीं, ये तो है खतरनाक गिद्ध, जिनका एक ही मकसद है, मेरे शरीर से मेरा सारा मांस नोच लेना। ओफ, लेकिन इन्हें मालूम नहीं कि इनका पाला है परमाणु से, जिसके पास इनसे निपटने के लिए है परमाणु रस्सी और ये परमाणु छल्ले। हमला करने वाले गिद्ध परमाणु की विशेषता को नहीं जानते थे, लेकिन परमाणु कुछ ही पलों में उन्हें जान गया। उफ, ये तो बेहद तेजी से बढ़ रहे हैं, जबकि मैं अकेला हूँ, और मैं अकेला आखिर कितने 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 को परमाणु रस्सी और छल्ले से बेबस कर सकता हूँ। उफ, परमाणु तेजी से मुसीबतों में फंसता जा रहा था। आह, जबकि उसका दिमाग तेजी से उस मुसीबत से निकलने का रास्ता सोचने में जुटा हुआ था। परमाणु रस्सी और छल्लों के साथ साथ ही मुझे इनसे बचने के लिए कुछ और भी सोचना होगा, लेकिन क्या? यहाँ तो कोई भी साधन नजर नहीं आ रहा है। ऊपर को उठ रही है फ्लड फ्लड लाइट जरूर रोशनी के इस्तेमाल के लिए की जाती होगी। ये मेरे बचाव का साधन बन सकती है, क्योंकि इनकी तेज लाइट को इन गिद्ध की आंखें सह नहीं पाएगी और वे लाइट से डरकर दूर भागेंगे। परमाणु ने एक स्विच दबाया और फ्लड लाइट की निकलकर फ्लड लाइट से निकलकर पीली रोशनी गिद्धों की आंखों को चुधियाती चली गई। आखिर मैं इन गिद्धों के हमले से खुद को बचाने में सफल हो ही गया। परमाणु के मुंह से निकली खुशी भरी आवाज दूसरे ही पल चीख में बदलती चली गई, क्योंकि इस बार दुगुनी गति से परमाणु पर गिद्धों का हमला हुआ था। इस आकस्मिक आक्रमण से हड़बड़ा गया परमाणु। इसी के साथ गिद्धों का झुंड मौत बनकर उसकी तरफ बढ़ बढ़ चला। परमाणु के पास संभलने का समय नहीं था। अब तो इन यमदूतों से बचने का एक ही रास्ता है कि मैं ट्रांसमिट हो जाऊं। अपनी बेल्ट के ट्रांसमिट की स्विच की तरफ बढ़ गया परमाणु का हाथ, लेकिन उसके दबाने की नौबत नहीं आई, क्योंकि उससे पहले गिद्धों का हमला हो क्योंकि उससे पहले गिद्धों का हमला हो चुका था। लेकिन परमाणु पर नहीं, पीले रंग की फ्लाइट पीले रंग की फ्लड लाइट पर। पीले रंग पर हमला? ओह, समझ में आया, इन गिद्धों को पीले रंग पर हमला करने के लिए सताया गया है। ये फ्लड लाइट पर इसलिए झपटे क्योंकि ये लाइट मेरी पोशाक से ज़्यादा पीली है, और हवा में वो गिद्ध विमान को छोड़कर मुझ पर इसलिए झपटा था क्योंकि मेरी पोशाक उस पीले रिबन से अधिक पीली थी।
जिसे मैंने विमान पर बंधे देखा था। ठीक सोचा परमाणु, अपनी अकलमंदी को तू यमराज को सुनाएगा, वो तेरे दिमाग का लोहा मानकर पछताएगा कि उसने तुझे नीचे भेजने के बजाय अपने दरबार में ही क्यों नहीं रखा। हाँ, तुम बेहोश होकर अंधेरे के देवता के पास जरूर जा रहे हो। आह, कुछ देर पहले जो बदमाश अपने पैरों पर खड़े थे। मैं नहीं चाहता कि मैं यमराज को पछताते हुए देखूं, इसलिए फिलहाल मेरा उन तक जाने का कोई इरादा नहीं है। हाँ, तुम बेहोश होकर अंधेरे के देवता के पास जरूर जा रहे हो। कुछ देर पहले जो बदमाश अपने पैरों पर खड़े थे वे अब जमीन पर पड़े बेहोश जमीन पर बेहोश पड़े थे। अब ये सब होश में आकर बताएंगे कि ये क्यों और किसके इशारे पर विमान से टकराने वाले गीधों को यहाँ से उड़ाते हैं। लेकिन इनसे पूछताछ के लिए मुझे थर्ड डिग्री इस्तेमाल करनी होगी और उसके लिए इन्हें पुलिस स्टेशन ले जाना होगा। लेकिन पहले करना होगा इन गीधों का इंतजाम, और उसके लिए ये एकदम अच्छा रहेगा कि जिस पीली लाइट के स्रोत की तरफ सभी गिद्ध आकर्षित हो रहे हैं, मैं उसे परमाणु रस्सी की मदद से पिंजरे में फेंक देता हूँ। इस तरह उस लाइट का पीछा करते गिद्ध भी उधर ही झपटेंगे और फिर मैं उन्हें आसानी से इस तरह बंद कर दूंगा। सभी गिद्धों को पिंजरे में बंद करके परमाणु उन बदमाशों को लेकर पहुंचा पुलिस स्टेशन। तुम्हें अपनी जुबान खोलनी ही होगी, वरना मैं तुम्हारी हड्डियों के एक एक जोड़ खोल दूंगा। आह, हमारी बात का विश्वास करो इंस्पेक्टर, हम कुछ नहीं जानते। हम तो उन गिद्धों के सिर्फ ट्रेनर हैं। हमें तो कीमत देकर गिद्धों को पीले रंग पर झपटने की ट्रेनिंग देने और उन्हें विमान के सामने उड़ने को बोला उड़ाने को बोला गया था। वो अपने वो अपने आदमियों के जरिए हमें रुपए पहुंचाया करता था। हम नहीं जानते कि वो कौन है, कहाँ रहता है। आह, इतना बोलने के साथ वो भी अपने साथियों के साथ बेहोश हो गया। काफ़ी टॉर्चर के बाद भी ये चारों इससे ज़्यादा कुछ नहीं बता पाए। अब मुझे ही कोई ऐसा तरीका सोचना होगा जिसके बल पर आगे बढ़कर मैं मुख्य अपराधी तक पहुंच जाऊं। और जल्द ही वो हल निकाला जल्द ही वो हल निकला। ये एकदम ठीक रहेगा। इस तरह मैं शायद मुख्य अपराधी तक पहुंचने में सफल हो जाऊं, लेकिन इसके लिए मुझे रात को रात का इंतजार करना होगा। ट्रिन ट्रिन। अपने ख्यालों में खोए विनय को टेलीफोन बजने की आवाज़ ने चौंकाया। इंस्पेक्टर विनय ने फ़ोन उठाया। नमस्कार, आदर्श नगर थाने से मैं इंस्पेक्टर विनय बोल रहा हूँ। इतना मक्खन लगाने की ज़रूरत नहीं है हनी, क्योंकि मैं ममता बोल रही हूँ और मैंने तुम्हें इसलिए फ़ोन किया है कि मेरे चचेरे भाई के आने की खुशी में मैं आज शाम को एक डिनर दे रही हूँ। तुम आओगे ना? तुम्हारे बदतमीज़ तुम्हारे बददिमाग बदमिजाज फौजी भाई के साथ डिनर लेने से भूखा मरना अच्छा है, लेकिन डोंट वरी, तुम्हारी खातिर मैं फिर भी पहुंचूंगा।
इसी बहाने सीना के साथ कुछ पल गुजारने का मौका मिल जाए, मिला यह मौका भला मैं कैसे छोड़ सकता हूँ। सीना और विनय विनय के बेसंबंध को सीना और विनय के संबंध को जानने के लिए पढ़े पूर्व प्रकाशित कॉमिक्स बम। उसी शाम ये मेरे कंचन विंग कमांडर अजीत पाठक और अजीत भैया, ये Vinay Kumar, inspector of Delhi police. Hello hello, आऊँ। दर्द हुआ ना मिस्टर विनय? होनी ही था, क्योंकि ये किसी सिविलियन का नहीं, उस फौजी का हाथ है जो मौत से भी पंजा लड़ाने के लिए हर समय तैयार रहता है। बाय the way, हाथों पर मूव लगा लेना, वरना तुम्हारा महीनों महीनों दुखता रहेगा तुम्हारा हाथ। इन्हें बातें करने दो सीना, आओ तुम डिनर लगवाने में मेरी मदद करो। सीना को रहने दो बेबी, विनय को अपने साथ ले जाओ। इसके नरम नरम हाथों से लगाया गया डिनर खाने में बड़ा मजा आएगा। गो फ्रेंड। ना चाहते हुए भी विनय को ममता के साथ जाना पड़ा। सॉरी विनय, अजीत भैया को अपने फौजी होने का कुछ ज़्यादा ही घमंड है। मैं समझता हूँ ममता, तभी मैंने उनकी बात का विरोध नहीं किया। ये मज़ेदार डिनर विनय के साथ बेस्वाद था। ना तो इस कमबख्त ने सीना से मिलने का मौका दिया और ना बात करने का। Good night everybody. Ajit Seena में इतनी दिलचस्पी क्यों ले रहा है? एक चिंता लेकर वहां से रवाना हुआ विनय तुरंत ही परमाणु बनकर दूसरी चिंता का हल ढूंढने निकल पड़ा। एयरफोर्स फ्लाइंग बेस, जिसकी सुरक्षा व्यवस्था के लिए ये कुछ सैनिक ही बहुत थे, और आज से पहले सारी रात जागते रहो तो सारी रात जागते रहते हो, कभी थोड़ा आराम भी किया करो। तीनों सैनिकों को पता ही नहीं चला कि कब वे छोटे छोटे ब्लेड उनके शरीर में प्रवेश हुए हैं और कब उनके होश फाख्ता हो गए। मेरे रास्ते की अड़चन खत्म, अब मैं बड़ी आसानी से अपनी मंजिल तक पहुंच सकता हूं। उस शख्स की मंजिल थी सामने मौजूद वो हैंगर, जिसमें मौजूद था वो मिग 27 विमान। अगर परमाणु ने बीच में पड़कर गीदों के ट्रेनरों को ना पकड़ा होता तो कल अपनी टेस्ट फ्लाइट के लिए उड़ने वाला ये मिग भी पक्षी से टकरा पक्षी पक्षी टकराने से खत्म हो गया होता और मुझे ये बम फिट करके यहाँ नहीं आना पड़ता और मुझे ये बम फिट करने यहाँ नहीं आना पड़ता। अगर ऐसा हो जाता तो हमारी ये मुलाकात कैसी होती, इसका मैं बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रहा था। परमाणु, अरे तुम तो मेरे जान पहचान के निकले, अच्छा हुआ अब मुझे तुमसे सवाल पूछने और तुम्हें मुझे जवाब देने में दिक्कत नहीं होगी।
पंजा को सचमुच जवाब देने में दिक्कत नहीं होगी। ओह, अगर तू सवाल पूछने के लिए जिंदा बच गया तो। ये वार करके पंजा ने दिखा दिया कि आश्चर्यजन आश्चर्यचकित कर देने वाली फुर्ती भरी थी उसके शरीर में। पर इसका क्या किया जाए कि उसका मुकाबला उसके मुकाबले में था परमाणु, जो खुद एक आश्चर्य था। लेकिन पंजा के पास फुर्ती के साथ साथ और भी बहुत कुछ था, जैसे नाखून रूपी ये ये तेज ब्लेड जो पंजे को हर मुसीबत से बचाने के साथ साथ ही सामने वाले को मौत के मुंह के शिकंजे में फंसा सकते थे। उफ, बाल बाल बचा मैं इनसे। कमाल की है तेरी उड़ने की शक्ति जो तुझे हर मुश्किल से बचाती है। पहले इसी का इंतजाम कर देता हूँ। ओह, पंजा की यांत्रिक हाथ से विद्युत की तेजी से निकला वो रबड़ परमाणु के शरीर से जा लिपटा। अब इस हैंगर का फर्श और दीवारें तेरे लहू में नजर आएगी। उफ, मेरे शरीर से लिपटी ये रबड़ बेहद मजबूत है। मेरी ताकत लगाने पर खिंचती तो नहीं पर टूटती नहीं, खिंचती तो है पर टूटती नहीं, जबकि मुझे इससे जल्दी छूटना होगा, वरना पंजा दीवारों से टकरा टकरा कर मुझे मार डालेगा। लेकिन मैं इससे बाहर निकलूंगा कैसे? मेरे तो हाथ भी मेरे हाथ मेरे तो हाथ भी इस रबड़ में बुरी तरह कैद हैं। एक मिनट, पंजा का बंटाधार करने के लिए मुझे इस रबर की पकड़ से छूटने की क्या जरूरत है? ये काम तो मैं अपने शरीर को पीछे खींचकर और फिर उसे ढीला छोड़कर आराम से कर सकता हूँ। ओह, तोप के गोले की गति से परमाणु पंजा से टकराया। पंजा की आंखों के सामने चांद सितारों की बारात नाच उठी। तुम्हारे सबसे बड़ी ताकत तुम्हारा ये हाथ ही तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन बन गया पंजा, इसलिए उखाड़ फेंकने दे उसे। अब तो तुम्हें मेरे हर सवाल का जवाब देना होगा, वरना नकली हाथ की तरह इस असली हाथ को भी तुम्हारे शरीर से उखाड़ डालूंगा मैं। नहीं, ऐसा मत करना परमाणु, मैं तुम्हारे हर सवाल का जवाब देने के लिए तैयार हूँ। घिघिया उठा पंजा। अब वो परमाणु के सवालों का जवाब दे रहा था। जल्दी परमाणु शहर से बाहर स्थित एक फैक्ट्री के ऊपर मंडराता नजर आ रहा था। वा, वाटसन फ्यूल कॉरपोरेशन नामक इस फैक्ट्री में मुझे मिलेगा वो मुख्य अपराधी जिसका नाम है रोजन वाटर वाटसन। परमाणु, तुम यहाँ? जहाँ जुर्म पनपती है वहाँ परमाणु देर सवेर पहुंच ही जाता है। जुर्म? लेकिन यहाँ तो कोई जुर्म नहीं हो रहा। सही कहा, जुर्म यहाँ नहीं, आकाश में और एयरफोर्स फ्लाइंग बेस पर हुआ है, लेकिन उसकी घिनौनी साजिश साजिश यही रची गई है और उसे रचने वाले हो तुम। इनकार से कोई फायदा नहीं होगा वाटसन, क्योंकि पंजा मुझे सब कुछ बता चुका है। ओह, इसका मतलब पंजा पकड़ा गया है। मैं मानता हूँ परमाणु कि मेरे इशारे पर वह सब कुछ हुआ, लेकिन तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, क्योंकि तुम यहाँ से जिंदा बचकर नहीं जा पाओगे। टक। अप्रत्याशित ढंग से परमाणु के सिर पर ऊपर लटकी क्रेन का भारी हुक गिरा था।
जिसने परमाणु को बेहोश कर डाला। बेचारा अब कुछ देर में अपने आप को यमराज के सामने पाएगा। जल्दी परमाणु के होश वापस लौटे। मैं तुम्हारी बेहोशी को मौत के नींद में भी बदल सकता था परमाणु, लेकिन मेरी दिली इच्छा है कि मैं तुम्हें मारने से पहले वो बात जरूर बता दूं जिसके लिए मौत तुम्हारा मुकद्दर बन रही है। फाइटर विमानों में लगने वाले फ्यूल सिलेंडरों के निर्यात के लिए मेरी कंपनी विश्व भर में जानी जाती है। भारत सरकार जो मिग विमान बनाती है उसके लिए भी फ्यूल सिलेंडर मेरी कंपनी से सप्लाई किए जाते हैं। मेरी कंपनी की विश्व भर की विश्वसनीयता ही मेरी बदकिस्मती का कारण बन गई। उस विश्वसनीयता ने उसकी जांच प्रक्रिया को कमजोर बना डाला, जिसका परिणाम एक भारी गड़बड़ के रूप में निकला। मेरी कंपनी की प्रोडक्शन टीम की गलती से कुछ घटिया फ्यूल सिलेंडर भारत सरकार को भेज दिए गए। मुझे जब इसका पता चला मुझे जब तक इसका पता चलता तब तक उन सिलेंडरों को विमानों में फिट किया जा चुका था। ये एक बहुत बड़ी समस्या थी, देर सवेर जिसकी पोल खुलनी ही थी, और ऐसा होने का एक ही मतलब था, विश्व भर में करोड़ों रुपए का बिजनेस करने वाली मेरी कंपनी की सारी इज्जत मिट्टी में मिलना, और ऐसा मैं हरगिज नहीं होने देना चाहता। इसलिए मैंने उन मिग विमानों को नष्ट करने का फैसला किया जिनमें वे घटिया फ्यूल सिलेंडर फिट थे, और उनका नष्ट होना एक साधारण दुर्घटना लगे, इसके लिए मैंने गीधों को ट्रेनरों गिद्ध के ट्रेनरों को सहारा लिया। लेकिन तुमने बीच में पड़कर मेरे उस काम में अड़चन डाली और अपने लिए चुन ली एक भयानक मौत, और वो भयानक मौत तुम्हें इस मिग के जरिए मिलेगी जो तुम्हें उड़ाकर आकाश की ऊंचाइयों में एक ऐसी जगह ले जाएगा जहां ऑक्सीजन नहीं होगी, होगी तो सिर्फ मौत, एक तड़पती हुई मौत। हा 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 हा। क्योंकि परमा मौत परमाणु से नहीं सैकड़ों मील मौत परमाणु से सैकड़ों मील दूर भागती है वाटसन, क्योंकि परमाणु मौत से बचना जानता है। प्रोफेसर, मुझे ट्रांसमिट कीजिए। दूसरे क्षण वाटसन और उसके साथियों के आंखों के सामने था विश्व का सबसे बड़ा अजूबा। थैंक यू प्रोफेसर, जो आपने मुझे ट्रांसमिट करने से पहले इतना मौका दिया कि मैं सारी बात जान सकूं। अगर उस समय मैं तुम्हारे धोखे में ना फंसता तो ये कमाल मैं तुम्हें तब तक भी दिखा तब भी दिखा सकता था। तुम्हारे साथियों को परमाणु रस्सी में तुम्हारे साथियों को परमाणु रस्सी से उस समय भी कैद कर सकता था और परमाणु रिंग्स के जलवा उस समय भी दिखा सकता था। आह आई और उस समय भी सबको पहुंचा सकता था वायुसेना की कस्टडी में। अपराध करने वाले को उनके अंजाम तक पहुंचाकर और उनके अपराध को सभी के सामने लाकर वापस लौट चला वो दिल्ली का रखवाला। इसी के साथ ये कहानी समाप्त होती है। मिलेंगे एक और नई कॉमिक्स में, तब तक के लिए बाय। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।